नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी के लिए एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हां, आइए आज हम सभी जानते हैं गुड़ खाने के फायदे और नुकसान के बारे में। आपको यदि सेहत बनाए रखनी है और मीठा भी खाने का शौक है तो ऐसे में आप गुड़ का सेवन ज़रूर कीजिए। बहुत अनुसंधान के बाद विशेषज्ञ इस नतीजे पर पहुंचे हैं कि हर व्यक्ति को रोजाना इसका सेवन करना चाहिए, जो आपके स्वास्थ्य के लिए बहुत लाभदायक होता है। आयुर्वेद का मानना है कि गुड़ में मौजूद तत्व शरीर के एसिड को ख़त्म करते हैं। इसके विपरीत चीनी के सेवन से एसिड की मात्रा बढ़ जाती है, जिससे हमारे शरीर में रोग पैदा होते हैं। वैद्य की सलाह के अनुसार निरोगी काया और दीर्घायु के लिए भोजन के बाद नियमित रूप से 20 ग्राम गुड़ का सेवन जरूर करना चाहिए। प्राचीन समय से ही गुड़ को स्वास्थ्य के लिए अमृत माना जाता है, जबकि चीनी को सफ़ेद जहर माना जाता है। गुड़ खाने से हमारे शरीर की पाचन क्रिया में सुधार आता है, जबकि चीनी एसिड पैदा करती है, जो हमारे शरीर के लिए हानिकारक होता है। आयुर्वेद में किए गए अध्ययन से पता चला है कि गुड़ के मुकाबले चीनी को पचने में पाँच गुना ज़्यादा ऊर्जा खर्च होती है। यदि गुड़ को पचाने में 100 कैलोरी ऊर्जा लगती है तो चीनी को पचाने में 500 कैलोरी ऊर्जा खर्च होती है। लेकिन बहुत से लोग इसके फ़ायदे के बारे में नहीं जानते हैं। तो चलिए आज हम आपको गुड़ के फ़ायदों के बारे में बताते हैं ताकि आप अपने आप को स्वस्थ रख सकें। सबसे पहले तो गुड़ के फ़ायदे आपकी बेहतरीन त्वचा के लिए। महिलाओं को त्वचा का ख्याल सबसे ज़्यादा होता है और अगर आप रोज़ाना गुड़ का सेवन करते हैं तो यह आपके शरीर से हानिकारक टॉक्सिन्स को बाहर निकाल देता है और आपकी त्वचा साफ और स्वस्थ रहती है। इसके अलावा यह हड्डियों को भी बेहद मजबूत बनाता है। गुड़ में कैल्शियम के साथ साथ फास्फोरस भी होता है, जो हड्डियों को मजबूत करने में सहायक माना जाता है। वहीं चीनी हड्डियों के लिए नुकसानदायक होती है, क्योंकि चीनी इतने अधिक तापमान पर बनाई जाती है जिसके कारण गन्ने के रस में मौजूद फास्फोरस खत्म हो जाता है। इसके अलावा पेशाब संबंधी समस्याओं को भी दूर करता है गुड़। गन्ने में मूत्रवर्धक विशेषता होती है, यही विशेषता गुड़ में मौजूद है। गुड़ पेशाब को उतरने और उसमें हो रही कठिनाई को कम करने में मदद करता है, पर यह प्रोस्टेट ग्रंथि अतिवृद्धि में मदद नहीं कर सकता है। यह मूत्राशय की सूजन को कम करने और उचित पेशाब करने में मदद करता है। इसके लिए ayurvedic डॉक्टर गर्म दूध में गुड़ लेने की सलाह देते हैं। यह मूत्र प्रवाह में सुधार करता है। इसके साथ साथ ये शारीरिक कमजोरी को भी बाय बाय बुलवाता है। गुड़ हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है। इसका सेवन शरीर को ऊर्जा प्रदान करता है।
शारीरिक कमजोरी में गुड़ के साथ दूध का सेवन बहुत ही लाभदायक होता है। गुड़ के साथ दूध का उपयोग दुर्बल शरीर को मजबूत बनाता है। यह शारीरिक कमजोरी को दूर करके शरीर को ऊर्जा प्रदान करने में मदद करता है। अगर आपको दूध के साथ गुड़ नहीं पसंद है तो एक कप पानी में पाँच ग्राम गुड़, दस मिलीलीटर नींबू का रस, एक ग्राम काला नमक मिलाकर सेवन करें। यह शारीरिक कमजोरी और सामान्य दुर्बलता को दूर करने में कारगर उपाय साबित होता है। इसके अलावा हिचकी लिए भी इसके अलावा अगर आपको हिचकी आ रही है तो भी आप गुड़ का सेवन कर सकते हैं। गुड़ हिचकी के लिए एक अच्छा घरेलू उपाय है, लेकिन यह सूखे अदरक पाउडर के साथ प्रयोग किया जाता है। थ्री ग्राम गुड़ 500 मिलीग्राम सूखे अदरक पाउडर को लीजिए। इसके बाद गुड़ को पीसकर उसमें अदरक पाउडर के साथ मिश्रण करें। अब इस गर्म पानी के साथ, अब गर्म पानी के साथ इस मिश्रण को खाएं, हिचकी से छुटकारा मिल जाएगा। इसके अलावा गुड़ और दूध के फायदे माइग्रेन और सिर दर्द को दूर करने के लिए। गाय के घी के साथ गुड़ का उपयोग माइग्रेन और सिर दर्द में मदद करता है। यह उपाय आमतौर पर पंजाब, भारत में प्रयोग किया जाता है। आप सोने से पहले और सूर्योदय से पहले सुबह में खाली पेट पाँच मिलीलीटर गाय के घी के साथ दस ग्राम गुड़ एक दिन में दो बार लें। यह माइग्रेन और सिरदर्द से आराम दिलाएगा। गुड़ के लाभ पेट संबंधी समस्याओं में। गुड़ के फायदों की बात करें तो इसका सबसे बड़ा फायदा है कि इससे पेट संबंधी समस्याएं खत्म हो जाती हैं। अगर आप गैस या एसिडिटी से परेशान हैं तो खाने के बाद थोड़ा गुड़ जरूर खाएं। ऐसा करने से गैस या एसिडिटी की समस्या नहीं होती है। गुड़, सेंधा नमक, काला नमक मिलाकर चाटने से खट्टी डकार भी बंद हो जाती है। इसके अलावा आप दिमाग के लिए भी गुड़ का प्रयोग कर सकते हैं। गुड़ का हलवा खाने से दिमाग तेज होता है और शरीर से जहरीले पदार्थ बाहर निकल जाते हैं। गुड़ का हलवा सर्दियों में शरीर के तापमान को नियमित रखता है। इसे खाने से यादाश्त कमज़ोर नहीं होती है। इसीलिए आप अपनी यादाश्त को अच्छा रखना चाहते हैं तो इसका नियमित सेवन करें। इसके अलावा गुड़ खाने के फ़ायदे आपको सर्दी, जुकाम और पुरानी से पुरानी खांसी में भी मिल जाते हैं। गुड़ साधारण सर्दी खांसी में बहुत ही लाभदायक होता है। आप गुड़ को अदरक और काली मिर्च मिला करके खा सकते हैं। यह सर्दी खांसी में दवा के रूप में कार्य करता है। थ्री ग्राम गुड़ में 250 मिलीग्राम काली मिर्च एंड 500 मिलीग्राम सूखा अदरक पाउडर, एक चम्मच शहद मिलाकर खाना खाने के बाद एक दिन में तीन बार इसका सेवन करना है आपको। यह पहली खुराक में ही अपना काम दिखाना शुरू कर देता है।
गुड़ पुरानी से पुरानी खांसी में लाभदायक है। गुड़ के उपयोग से गला चिकना और मुलायम बनता है। आयुर्वेद के अनुसार गुड़ फेफड़ों में गर्मी पैदा करता है और श्वसन तंत्र तक फैल जाता है। गुड़ खांसी, दमा और सांस लेने जैसी परेशानी में मदद करता है। अगर किसी को भी सांस की परेशानी है तो वह चीनी के सेवन की जगह गुड़ का सेवन करे। इसके अलावा ये अस्थमा रोग को भी दूर करता है। अस्थमा से बचने के लिए भी गुड़ का सेवन करना बहुत फायदेमंद होता है। अगर किसी को बहुत लंबे समय से अस्थमा की परेशानी है तब भी गुड़ का सेवन बहुत ही लाभदायक होता है। इसके अलावा रक्त की कमी है आपके शरीर में तो गुड़ आयरन का एक अच्छा स्रोत है। अगर किसी को रक्त की कमी है तब आप प्रतिदिन गुड़ का सेवन कीजिए, इससे आपको रक्त की कमी में बहुत फायदा मिलेगा। गुड़ के सेवन से आपके शरीर में लाल रक्त कोशिकाओं की मात्रा बढ़ जाएगी। इसके अलावा ये आपके रक्तचाप को संतुलित रखता है। गुड़ एक ऐसी लाभदायक औषधि है जो आपके रक्तचाप को नियंत्रण में रखती है। साथ ही जिन लोगों को उच्च रक्तचाप की बहुत अधिक शिकायत होती है उन्हें इसका सेवन ज़रूर करना चाहिए। इसके अलावा ये दिल की बीमारी को दूर भगाता है। दिल की बीमारी से बचने के लिए आपको गुड़ का सेवन ज़रूर करना चाहिए। गुड़ का सेवन इतना अच्छा उपचार है जो आपको दिल की बीमारी होने के खतरे से बहुत दूर रखता है। इसके साथ साथ ये आँखों के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद होता है। अगर आपकी आँखों में कमज़ोरी है तो आपको रोज़ाना गुड़ का सेवन करना चाहिए, क्योंकि यह आँखों की कमज़ोरी के लिए दवा के रूप में काम करता है। गुड़ का सेवन आपकी आँखों की रोशनी को तीव्रता से बढ़ाता है। इसके साथ जिन लड़कियों को मासिक धर्म की परेशानी, मतलब जिन लड़कियों को मासिक धर्म नियमित रूप से नहीं आता है, उन्हें प्रतिदिन तीन बार गुड़ का सेवन करना चाहिए। इसके सेवन से मासिक धर्म की परेशानी में बहुत लाभ मिलता है। अगर आपको भूख नहीं लगती है या भूख लगने पर भी खाना नहीं अच्छा लगता है, ऐसे में आपको गुड़ का सेवन करना चाहिए। इसके लिए आप दिन में कम से कम तीन बार गुड़ का सेवन करें। इससे आप अच्छे तरीके से खाना खाने लगेंगे और आपका स्वास्थ्य भी अच्छा रहने लगेगा। ठंड में कई लोगों को कान का दर्द रहता है, जिसके कारण हम बहुत परेशान रहते हैं। ऐसे में गुड़ और घी को पकाकर खाने से कान के दर्द में आपको बहुत फ़ायदा मिलता है। गुड़ मैग्नीशियम का एक अच्छा स्रोत है। थकान मिटाने के लिए गुड़ का सेवन बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। इसके लिए आप रोज़ाना गुड़ का सेवन कीजिए, इससे आपको बहुत फ़ायदा होगा। अगर आप पर काम का बहुत प्रेशर है और आप इसके कारण परेशान रहते हैं तो आपको 20 ग्राम गुड़ का सेवन प्रतिदिन ज़रूर करना चाहिए। इसके साथ साथ अगर आप बहुत ज़्यादा मात्रा में गुड़ का सेवन करते हैं तो आपके लिए कुछ एक नुकसान भी हो सकते हैं और ये भी जानना हमारे लिए उतना ही इम्पोर्टेंट है जितना कि इसके फ़ायदे के बारे में जानना, क्योंकि हो सकता है कोई ऐसी बीमारी हो हमें जिसमें कि गुड़ वर्जित हो और हम सेवन करें तो फिर हमारे लिए ये नुकसानदायक हो जाएगा। जैसे कि उसी उन्हीं बीमारियों में से एक है शुगर। गुड़ खाने के फ़ायदे के साथ साथ इसके कुछ एक नुकसान भी हैं।
गुड़ गर्म होता है। गर्मी के मौसम में गुड़ ज़्यादा खा लेने से नाक में से रक्त निकलने लगता है। इसके अलावा शुगर के मरीजों को गुड़ का अधिक मात्रा में सेवन करने से शुगर का लेवल बढ़ जाता है, इसीलिए नहीं करना चाहिए। गुड़ का अधिक मात्रा में और ज़्यादा समय तक लगातार सेवन करने से आपका वजन बढ़ सकता है। अल्सरेटिव कोलाइटिस में गुड़ का सेवन नहीं करना चाहिए। अगर आपके शरीर में सूजन है तो गुड़ का सेवन नहीं करें, यह आपके शरीर की सूजन को बढ़ा सकता है। तो देखा दोस्तों आप सभी ने कि मीठा, बहुत लोगों को आदत होती है कि मीठा बहुत खाते हैं वो, तो मीठा खाइए लेकिन उसमें गुड़ को सम्मिलित कीजिए, ना कि चीनी को, ताकि आपका स्वाद भी बना रहे और आपका स्वास्थ्य भी बेहतर रहे। तो ये थी आज की हमारी जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में हम आप सभी से जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।